पिछले वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह समूह के सदस्य के बेसिक डिटेल को भरना है, उसके बारे में सीखे। यदि अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन पर जाकर Member Profile kaise bhare उसके सामने वाले ब्लू लिंक को टच करें और आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। हमने पिछले वीडियो में दिव्या देवी का बेसिक डिटेल भरा और जैसे वेरीफाई एंड सेव को टच किया तो डाटा सेव सक्सेसफुली आया और ओके किया तो आगे वाला आइकन में आ गए। इस आइकन का नाम तो आप सभी जानते हैं, इस आइकन को फोन आइकन कहते हैं। दूसरे वाले फोन स्क्रीन को देखते हैं। जैसे ही फोन आइकन में आए तो यहाँ पर आप लोग डेटा देख सकते हैं। इस तरह का डेटा आ सकता है, पर पहले वाला फोन स्क्रीन में ऐसे नहीं हुआ, तो दोनों स्थिति में क्या करें। पहले दूसरे वाले फोन स्क्रीन को देखते हैं। जब पहले से डेटा अर्थात माइग्रेट डेटा आया हुआ रहेगा तो इसके नीचे यहाँ पर पेंसिल का आइकन दिखाई देगा, इसे एडिट बटन कहते हैं। तो हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा, केवल ऐसे डेटा आए तो एडिट बटन को टच करेंगे तो एक नया पेज खुलकर आएगा। इस पेज को केवल आपको एडिट करना है। तो चलिए कैसे एडिट करना है सीखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखेंगे मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर में पहले से नंबर मौजूद है तो सदस्य से मोबाइल नंबर को कंफर्म कर लेना है। यदि सही है तो नीचे में the mobile numbers belong to relation अर्थात ये जो नंबर है उसके साथ सदस्य का क्या रिश्ता है, तो इसके ड्रॉप डाउन को टच करेंगे तो देखेंगे ग्यारह प्रकार के ऑप्शन है। मोबाइल नंबर के ओनर के साथ जैसा रिश्ता है उसे चुनेंगे। तो ये नंबर दीदी का है तो सेल्फ को टच करेंगे। इसके बाद कुछ नहीं करना है। नीचे में आपको सेव और कैंसिल बटन दिखाई दे रहा है, तो आप सही विवरण भरे हैं इसलिए सेव को टच करेंगे। तो टच करते ही एक नया नोटिफिकेशन आएगी जो है डाटा अपडेट सक्सेसफुली, अर्थात आपके द्वारा डेटा में सफलतापूर्वक सुधार किया गया, तो ओके कर देंगे। लेकिन पहले वाले मोबाइल स्क्रीन में ऐसे नहीं था, यहाँ तो पेज पूरा खाली है। तो यहाँ आपको सदस्य से मोबाइल नंबर लेकर एंट्री करना है। इसके लिए ये वाले प्लस बटन को दबाना है। तो चलिए टच करते हैं। टच करते ही एक नया पेज खुलकर आएगी। दूसरे वाले मोबाइल के स्क्रीन में जैसे आया था ये भी उसी तरह का पेज है। तो इसमें सदस्यों के द्वारा लिया गया नंबर को मोबाइल नंबर जहां लिखा है उसके नीचे टाइप करेंगे। तो चलिए टाइप करते हैं और the mobile numbers belong to relation के ड्रॉप डाउन को टच करेंगे और मोबाइल के ओनर से संबंध के अनुसार ऑप्शन को टच करेंगे। तो चलिए टच करते हैं। ये नंबर उनके बेटे का है तो यहाँ पर कुछ उनके सन लिखा हुआ नहीं है तो अदर को टच करेंगे। पति का रहता तो स्पाउस को टच करते और खुद का रहता तो सेल्फ को टच करते। तो चलिए अभी अदर को टच करते हैं। टच करते ही पहले वाला पेज खुलकर आएगा, जिसमें अब मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल किया हुआ देख सकते हैं। तो अब सेव बटन को टच करेंगे। टच करते ही नोटिफिकेशन आएगी जिसमें लिखा है डाटा सेव सक्सेसफुली, अर्थात आपके द्वारा डेटा का सेव सफलतापूर्वक किया गया और ओके कर देंगे। यदि दीदी और भी नंबर को ऐड करवाना चाहती है तो प्लस बटन को टच करेंगे और उनके मोबाइल नंबर को जोड़ेंगे। जब फ़ोन आइकन का विवरण को भर लिए तो आगे वाला आइकन को टच कर बढ़ेंगे। इस आइकन का नाम है एड्रेस अर्थात पता। इस आइकन में सदस्य का पता को एंट्री करना है। जैसे एड्रेस के आइकन को टच करेंगे तो एक खाली पेज खुलकर आएगी, तो आपको सदस्य का एड्रेस यहाँ पर भरना है, इसलिए ये वाले प्लस बटन को टच करेंगे तो एक पेज खुलकर आएगी इस तरह। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है एड्रेस टाइप अर्थात सदस्य का पता कैसा है। इसके लिए एड्रेस टाइप के ड्रॉप डाउन को टच करेंगे तो दो तरह का ऑप्शन खुलकर आएंगे, जिसमें पहला है प्राइमरी अर्थात मुख्य पता और दूसरा है अदर। तो दिव्या देवी का एड्रेस प्राइमरी है तो प्राइमरी को टच करेंगे। इसके बाद एड्रेस लोकेशन, एड्रेस लोकेशन के नीचे दो ऑप्शन है, पहला लोकल अर्थात स्थानीय पता और दूसरा रिमोट अर्थात दूर का पता। जब हम लोग एड्रेस टाइप में प्राइमरी को टच करेंगे तो एड्रेस लोकेशन में काम नहीं कर सकते हैं, पर एड्रेस टाइप में अदर को टच करते हैं तो दोनों ऑप्शन चुनने के लिए ऑप्शन खुल जाता है, पर हमने प्राइमरी चुना है इसलिए यहाँ काम नहीं होगा। आगे है एड्रेस लाइन वन। इसको पहले ऐसे समझते हैं, यदि कोई सर किसी सदस्य के घर आना चाहते हैं तो वे कैसे आएंगे? स्वाभाविक है कि वह लोगों से पूछ-पूछ कर उनके घर तक पहुंचेंगे, पर सर को लोगों से पूछना ना पड़े इसके लिए एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू को फिल करेंगे। जैसे दिव्या देवी के घर के निकट रीता स्टोर है तो एड्रेस लाइन वन में रीता स्टोर लिखेंगे और एड्रेस लाइन टू में दिव्या देवी के गांव में सरकारी स्कूल है तो यहाँ पर पूरा सरकारी स्कूल का नाम को लिख देंगे। इसके बाद ग्राम पंचायत के ड्रॉप डाउन को टच करेंगे और ग्राम पंचायत को चुनेंगे। ठीक उसी तरह विलेज के ड्रॉप डाउन को टच करेंगे और विलेज चुनेंगे और अंत में पिन कोड। यदि पिन कोड नहीं मिल रहा है तो सदस्य के आधार कार्ड से पिन कोड को देखकर एंट्री करेंगे। तो चलिए पिन कोड टाइप करते हैं।
इससे यह लाभ होगा कि जब कोई सर को सदस्य के घर जाना होगा तो सबसे पहले ग्राम पंचायत पहुंचेंगे, उसके बाद विलेज पहुंचेंगे और उसके बाद एड्रेस लाइन टू और एड्रेस लाइन वन यानी कि रीता स्टोर के पास जाते ही सदस्य के घर तक पहुंच सकते हैं। इसलिए एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू भरना है। पूरा विवरण भर लिए हैं तो एड एड्रेस को टच करेंगे। जैसे एड एड्रेस को टच करेंगे तो एक नया नोटिफिकेशन आएगा, डाटा सेव सक्सेसफुली और ओके। ओके को टच करेंगे तो इस तरह का पेज आएगा जिसमें सदस्य का पता दिखाई देगा। यदि कोई गलती हो गया है तो पेंसिल बटन को टच कर सुधार करेंगे, पर ये लाल वाला डस्टबिन अर्थात डिलीट बटन को कभी भी टच ना करें, अर्थात लोकोस एप्लीकेशन से किसी भी चीज़ को डिलीट ना करें, नहीं तो बहुत सारे समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। इस तरह एड्रेस आइकन को भरने हम लोगों ने सीखा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें। यदि किसी भी प्रकार की समस्या हो तो कमेंट बॉक्स पर हमें कमेंट करें। यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। और यदि किसी भी तरह का और सवाल या समस्या है तो इस व्हाट्सएप बारकोड से हमारे ग्रुप में जुड़ें ताकि आपकी समस्या का समाधान तुरंत मिल सके। तब तक के लिए धन्यवाद।